नमस्कार, एक बार फिर से मैं आप सभी के सामने उपस्थित हूँ एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक के साथ। टॉपिक महत्वपूर्ण इसलिए हो जाता है क्योंकि आप सभी ने देखा कि 18वीं लोकसभा के चुनाव कंप्लीट हुए, सभी सांसदों ने शपथ ली और इसी शपथ ग्रहण के दौरान बहुत सारी चीजें चर्चा में आई, जैसे कि ओवैसी का जय फिलिस्तीन बोलना। अब यहाँ पर एक और चीज चर्चा में है कि कुछ सांसद थे, उन्होंने ईश्वर के नाम पर शपथ नहीं ली। उनका कहना था कि क्या हमारे संविधान में ईश्वर के नाम पर शपथ लेना मेंशन है, कि यहाँ पर लिखा गया है कि जो भी मंत्री सांसद हैं वो सिर्फ ईश्वर के नाम पर ही शपथ लेंगे। तो इसी बात को लेकर के आज हम चर्चा करेंगे कि ईश्वर के नाम पर शपथ लेना संवैधानिक है या असंवैधानिक है, शपथ लेने की शुरुआत कब से हुई, इसकी हिस्ट्री क्या है और शपथ क्यों दिलाई जाती है। ठीक है, तो इन सारी चीजों को डिटेल में जानेंगे। मेरा नाम है प्राची मिश्रा और संस्कृति आईएएस के इस प्लेटफॉर्म पर आप सभी का स्वागत है। इससे पहले आप सभी के लिए एक महत्वपूर्ण सूचना है। सूचना क्या हो जाती है कि हमारे UPSC और पीसीएस कोर्सेज पर आपको 75% तक का डिस्काउंट दिया जा रहा है, तो आप जल्द से जल्द इस डिस्काउंट का लाभ उठा सकते हैं। ये डिस्काउंट आपको 5 से 12 जुलाई तक ही मिलेगा, जो ऑफर है हमारा वैलिड है। तो अब जिन भी बच्चों को इसमें डिस्काउंट चाहिए हमारे नंबर और वेबसाइट पर कांटेक्ट कर सकते हैं। चलिए शुरुआत कर लेते हैं अपने लेक्चर की। चर्चा में क्या था, न्यूज आई थी कि संविधान के मसौदे में ईश्वर के नाम पर, यहाँ पर मेंशन कर रही हूं मैं स्पेशली, ईश्वर के नाम पर शपथ का प्रावधान नहीं था। फिर ये कैसे आया कि लोग ईश्वर के नाम पर संविधान में शपथ लेते हैं? ठीक है, उसकी क्या चेंजमेंट है। अभी आपने देखा कि लोकसभा के जो अध्यक्ष हैं वो चुन लिए गए हैं ओम बिरला जी, तो आप सभी को शायद ये न्यूज़ अब तक पता चल गई होगी। आगे बात कर लेते हैं। तो हाल ही में लोकसभा के शुरुआती सत्र में कुछ सांसद जो थे वो संविधान और अपने पद की मर्यादा के प्रति ईश्वर की शपथ ले रहे थे। तो कुछ सत्यनिष्ठा से प्रकट ले रहे थे, कुछ संविधान को मान करके शपथ ले रहे थे कि मैं संविधान को साक्षी मान करके शपथ लेता हूं, मैं ईश्वर को साक्षी मान करके शपथ लेता हूं, मैं अपनी सत्यनिष्ठा और ईमानदारी से इसका पालन करूंगा। ठीक है, तो यहाँ पर कॉन्ट्रडिक्शन था। बहुत सारे सांसदों ने ईश्वर के नाम पर शपथ लेने से मना कर दिया और उन्होंने अपना जो शपथ पत्र था उसको कुछ अलग तरीके से रीड किया। तो अब क्या चीजें हैं, नियम क्या है शपथ लेने के। अगर कोई सांसद गलत पढ़ दे अपना जो जो दिया गया है उसको लेटर जिसपे वो शपथ ले रहा है, अगर वो अपनी शपथ गलत पढ़ दे तो क्या होता है, क्या उसे दोबारा से पढ़वाई जाती है? तो ये कुछ इंटरेस्टिंग पॉइंट है जिन पर आज हम बात करेंगे। आपकी जो राय है मुझे जरूर बताइएगा कि ईश्वर के नाम पर शपथ लेना कितना सही है या फिर गलत है, और अगर गलत है तो क्यों है, क्योंकि हम संविधान की बात कर रहे हैं। ठीक, चलिए आगे बढ़ लेते हैं। तो 24 जून को 18वीं लोकसभा के शुरुआती सत्र में जो निर्वाचित सांसद थे वो शपथ ले रहे थे। ठीक है, इनमें से ज्यादातर सांसद जो है वो ईश्वर के नाम पर शपथ ले रहे थे।
यह दुविधा तब सामने आई जब संविधान का जो ड्राफ्ट है वो तैयार हो रहा था, उस दौरान यहाँ पर यह बात की गई थी। ठीक है, देश के पहले कानून मंत्री डॉक्टर भीमराव अंबेडकर की अध्यक्षता वाली जो ड्राफ्ट कमेटी थी उसके अध्यक्ष थे, जैसे आप सभी को पता है कि ड्राफ्ट कमेटी के अध्यक्ष थे ये, ठीक है, ने तैयार किए गए मसौदे में किसी भी शपथ में ईश्वर का जिक्र किया ही नहीं था। वहां पर नहीं लिखा गया है कि आप ईश्वर के नाम पर शपथ लीजिए, तो फिर शपथ में ईश्वर का नाम क्यों ऐड किया जा रहा है? अब ये हमारे लिए इंपॉर्टेंट है जानना। बात करते हैं आगे कि सांसदों के लिए शपथ का महत्व क्या है। देखिए, जब एक सांसद MP पंचवर्षीय कार्य जो उसका कार्यकाल है इसके लिए चुना जाता है, तो जब वो शुरू हो रहा होता है तब उसको इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया यानी कि केंद्रीय चुनाव आयोग जो है वो परिणामों को घोषित करता है। ठीक है, वो तभी वहां पर जब परिणाम आएंगे तभी तो पता चलेगा ना कि कौन सांसद बना है, कौन जीता है, कौन नहीं जीता है। तब यहाँ पर शुरू होता है कार्यालय। यह नतीजे जो आपके प्रस्तुत किए जाते हैं वो जनप्रतिनिधित्व कानून 1951 की धारा 73 के तहत घोषित होते हैं। ठीक है, कि इनके तहत ये परिणाम आते हैं और जो भी व्यक्ति जीतता है वो आपका क्या बन जाता है, सांसद बन जाता है। अब यहाँ पर एक चीज मेंशन हो गई है कि संविधान में इसका कोई भी उल्लेख नहीं है कि आपको ईश्वर के नाम पर ही शपथ लेनी है। तो अब ये डिपेंड किस पर कर रहा है, अप टू यू। अब ये सांसदों पर डिपेंड करता है कि वो ईश्वर के नाम पर संविधान की शपथ ले रहे हैं या फिर वो संविधान को ही साक्षी मान करके शपथ ले रहे हैं कि संविधान में जो बातें कही गई हैं मैं उनका पूर्णतया निष्ठा से पालन करूंगा, इस सदन की मर्यादा बनाए रखूंगा और समाज की पूरी इच्छा शक्ति, आपकी ईमानदारी, इन सबका पालन करूंगा। ठीक है, तो अब ये उस पर डिपेंड है क्योंकि संविधान में ईश्वर के नाम पर शपथ लेने का कोई जिक्र नहीं है, लेकिन संविधान में शपथ लेने का उल्लेख अवश्य है। ठीक है, चलिए आगे बात करते हैं। इसके बाद निर्वाचित सांसद कुछ अधिकारों के लिए पात्र हो जाते हैं, जैसे कि अधिसूचना की तारीख से उन्हें क्या होता है, अपना वेतन मिलना शुरू हो जाता है और भत्ता मिलना शुरू हो जाता है जब से ये पता चल जाता है कि ये सांसद बन चुके हैं। अब आगे बात कर लेते हैं, किसी सांसद के चुनाव जीतने और कार्यकाल शुरू होने से ही सदन की कार्यवाही में भाग लेने की अनुमति नहीं मिल जाती है, तुरंत से नहीं मिलती है। ठीक, सांसद को लोकसभा में बहस करके और मतदान करने के लिए पहले शपथ लेनी होगी कि जब भी कोई सांसद बन जाएगा तो सबसे पहले क्या है, अब उसको शपथ दिलाई जाएगी। ठीक है, उसका एक कार्ड बनता है, कार्ड उसको दिया जाएगा, आइडेंटिटी कार्ड, कि अब आप सांसद बन गए हो और तभी आप क्या है मतदान भी दे सकते हो वहां पर किसी भी चीज को लेकर के। इसमें ईश्वर को साक्षी माना जाता है या प्रतिज्ञा, एक तरह का वादा होता है, ये लेकर के सदन में अपनी सीट निश्चित करनी होती है। ठीक, आगे बात कर लेते हैं संसदीय शपथ। यहाँ पर बात की गई है हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में संसदीय शपथ की, और ये आता है हमारी तीसरी अनुसूची में संसदीय शपथ का उल्लेख किया गया है, oath की बात की गई है, जहां पर कि कोई भी, चाहे वो प्राइम मिनिस्टर हो, चाहे वो मिनिस्टर हो, चाहे वो आपका कोई भी सांसद हो, कोई भी हो, वो जब भी अपने पद की शुरुआत करेगा वो क्या करेगा, उसको शपथ दिलानी होगी, शपथ दिलाई जाएगी, oath ग्रहण करेगा और तभी वो आगे सुचारू रूप से अपने कार्य को शुरू कर सकता है। तो इसके माध्यम से सदस्य भारत के संविधान के प्रति सच्ची श्रद्धा, निष्ठा रखने और भारत की संप्रभुता व अखंडता को बनाए रखने तथा अपने कर्तव्यों का निष्ठापूर्वक निर्वहन करने की शपथ लेते हैं कि मैं अपने कर्तव्यों का निष्ठापूर्वक आवाहन करूंगा, ठीक है, शपथ लूंगा इस बात की, और साथ ही साथ भारत की जो संप्रभुता और अखंडता है इसको बनाए रखूंगा। ठीक, संविधान के अनुच्छेद 99 की यदि बात करूं मैं तो इसमें शपथ और प्रतिज्ञा का विवरण निर्धारित किया गया है कि उसमें क्या चीजें होंगी, ठीक है, लेकिन ऐसा स्पेशली मेंशन नहीं है कि वहां पे ईश्वर होगा। ठीक, आगे बात करें, अनुच्छेद 104 के तहत यदि सांसद शपथ लिए बगैर सदन की कार्यवाही में भाग लेता है तो वो मतदान तो नहीं कर सकता है और उसके ऊपर उस पे जुर्माना भी लगेगा 500 रुपए का कि आपने शपथ क्यों नहीं ली। हाँ, जुर्माना थोड़ा सा कम है लेकिन जुर्माना इंपोज किया जाएगा कि अगर वो बिना शपथ लिए संसद की किसी भी कार्यवाही में आता है। सबसे पहले तो वो मत नहीं दे पाएगा कार्यवाही में, उस तरीके से अपने वोट्स जो देने होते हैं वो नहीं दे पाएगा, और दूसरा उसके ऊपर क्या होगा, पाँच सौ रुपए का जुर्माना भी लगेगा आर्थिक रूप से। आगे बात कर लेते हैं अपवाद इसमें क्या है। देखिए अपवाद ये है कि क्या कोई बिना चुनाव लड़े भी सांसद बन सकता है? बिल्कुल बन सकता है कि सांसद के लिए कोई निर्वाचित हुए बिना भी मंत्री बन सकता है, ये अपवाद है कि हाँ बन सकता है मंत्री, लेकिन उसको छह महीने के भीतर लोकसभा और राज्यसभा दोनों में अपनी सदस्यता को सुनिश्चित करना होगा, तभी वो उसका जो मंत्री पद है वो बना रह सकता है और इस दौरान वह सदन की कार्यवाही में हिस्सा ले सकता है और लेकिन मतदान नहीं करेगा जब तक कि वो लोकसभा और राज्यसभा में अपना क्या है सदस्य बनने का पूरी तरीके से स्टैंप नहीं लगवा लेता। सिर्फ वो भाग लेगा सदन की कार्यवाही में, लेकिन क्या है मतदान नहीं दे पाएगा। मतदान देने के लिए आपको दोनों सदनों में अपना क्या करना पड़ेगा, सदस्यता, सदस्य बनना पड़ेगा, अपनी सदस्यता को सुनिश्चित करना पड़ेगा। ठीक, तो आई होप आपको एक एक लाइन यहाँ पर समझ में आ रही होगी। अब हम बात करते हैं इसकी हिस्ट्री की कि कब से ये चीजें शुरू हुई, इतिहास क्या है, शपथ का विवरण कहाँ से आता है। तो डॉक्टर भीमराव अंबेडकर की अध्यक्षता वाली जो समिति थी, ड्राफ्ट समिति, इसने एक मसौदा तैयार किया था और इसमें किसी भी शपथ में कोई ईश्वर का उल्लेख नहीं किया गया था, बल्कि शपथ लेने वाला व्यक्ति पूरी निष्ठा और ईमानदारी से संविधान के प्रति सच्ची आस्था रखेगा, निष्ठा रखेगा, इसका वादा किया गया है। तो यहाँ पर ये लिखा गया है कि आपको संविधान को साक्षी मानना है, ना कि ईश्वर को साक्षी मानना है। संविधान की शपथ लेनी है आपको कि हम आपकी पूरी निष्ठा से, पूरी सच्ची ईमानदारी से शपथ लेते हैं कि हम इसका निर्वहन करेंगे, अखंडता जो आपकी है उसको बना करके रखेंगे, संप्रभुता को भारत की बना करके रखेंगे, ठीक है, और संविधान के प्रति ईमानदार रहेंगे। ये उसमें दिया गया है, ना कि उसमें ईश्वर का वर्णन किया गया है। आगे बात कर लेते हैं।
संविधान सभा में चर्चा के दौरान केटी शाह और महावीर त्यागी जैसे सदस्यों ने राष्ट्रपति की शपथ में ईश्वर को शामिल करने के लिए संशोधन प्रस्तावित किए थे कि जो राष्ट्रपति शपथ ले रहा है उसकी शपथ में आप ईश्वर को शामिल कर दीजिए। और उन्होंने तर्क दिया कि इससे विश्वासियों को दैवीय स्वीकृति मिलेगी, ठीक है, कि जो ईश्वर में बहुत ज्यादा मानते हैं। अब मान लीजिए कि मैं ईश्वर में बहुत ज्यादा मानती हूँ, ठीक, और मेरे सामने कोई व्यक्ति है जो मेरे इष्ट को मान करके शपथ ले रहा है, मेरे इष्ट कृष्ण है, और कोई सामने मेरे खड़ा है वो कृष्ण को अपना इष्ट मान करके शपथ ले रहा है कि मैं कृष्ण की को साक्षी मान करके शपथ लेता हूं कि मैं कभी झूठ नहीं बोलूंगा, मैं ईमानदारी से रहूंगा, मैं ये सारे कार्य करूंगा, ठीक है, तो मेरे लिए जो सामने वाला व्यक्ति है वो ज़्यादा विश्वास पात्र बन जाएगा, यानी कि मैं उसकी बातों पर अब ज़्यादा बिलीव करूंगी क्योंकि वो मेरे इष्ट को मान रहा है। तो यहाँ पर यही तर्क दिया गया था कि जो समाज में लोग हैं जो दैवीय शक्ति पर भरोसा करते हैं वो राष्ट्रपति का और भी ज़्यादा सम्मान करने लगेंगे और उनके द्वारा बनाए गए कानूनों को बहुत ही अच्छे से मानेंगे। ये यहाँ पर बातें कही गई थी, ठीक है। तो विश्वासियों को दैवी स्वीकृति मिल जाएगी, जबकि जो गैर विश्वासी हैं वो गंभीरता पूर्वक इसका प्रतिज्ञान कर सकते हैं, उसको प्रतिज्ञान करने की अनुमति मिलेगी। आगे बात करते हैं, असहमति के बावजूद अंबेडकर ने कुछ व्यक्तियों के लिए ईश्वर के आवाहन के महत्व को स्वीकार करते हुए संशोधन को स्वीकार कर लिया। और उन्होंने, बहुत सारे लोग असहमत थे, लेकिन उन्होंने बोला कि ठीक है, हम कुछ लोगों के लिए, स्पेसिफिकली कुछ लोगों की जो शपथ है उसमें ईश्वर के आवाहन को शामिल कर देते हैं। और शपथ में अंतिम संशोधन संविधान का जो सोलहवां संविधान संशोधन है अधिनियम 1963 के साथ किया गया, ठीक है। इस संशोधन में राष्ट्रीय एकता परिषद की सिफारिशों के अनुरूप भारत की संप्रभुता और अखंडता को बनाए रखने की प्रतिबद्धता भी यहाँ पर जोड़ दी गई, ठीक है। आगे बात कर लेते हैं इसमें शपथ की प्रक्रिया क्या होती है। देखिए सांसदों, यहाँ पर एक बात आपको याद रखनी है, आप थोड़े से कंफ्यूज मत होना, यहाँ पे ईश्वर के आवाहन को महत्व दिया गया है कि ठीक है आप चाहो तो ईश्वर का जो आवाहन कर सकते हो अपने शपथ के दौरान, ठीक है, लेकिन यहाँ पर ये पूरी तरीके से नहीं कहा गया है कि आपको ये करना ही करना है, ठीक है। यहाँ पर ये कहा गया है कुछ स्पेसिफिक लोगों के लिए, जैसे राष्ट्रपति के लिए बोला गया तो राष्ट्रपति ईश्वर का आवाहन कर सकता है, लेकिन यहाँ पर किसी सांसद की बात नहीं की गई है। तो सांसदों के लिए अनिवार्य नहीं है कि आप वहां पर क्या करो, ईश्वर का आवाहन करो या ईश्वर को साक्षी मानो, आप संविधान को साक्षी मानिए और भारत की यहाँ पर क्या है, अखंडता, संप्रभुता और अखंडता को मानिए। और इसी का constitutional संशोधन हुआ और इस पार्ट को फिर सबकी जो शपथ थी उसमें ऐड किया गया है। तो पार्ट ये ऐड किया गया है, ना कि ये ये छोड़ दिया गया है कुछ लोगों के लिए, अप टू यू, आपको करना है करो जा करके। चलो अब आगे बात कर लेते हैं शपथ की प्रक्रिया।
सांसदों को शपथ लेने या प्रतिज्ञा लेने से पहले अपना निर्वाचन प्रमाण पत्र देना होता है लोकसभा स्टाफ को कि ये मेरा निर्वाचन प्रमाण पत्र है। अच्छा, ये कब से आया निर्वाचन प्रमाण पत्र? रीजन ये था लेने का निर्वाचन प्रमाण पत्र कि एक बार चुनाव होते हैं और चुनाव में कोई मानसिक रूप से जो बीमार व्यक्ति था, थोड़े से एक कहते हैं ना कि ये तो बुद्धू है, इसको कुछ नहीं पता, तो वैसा व्यक्ति शपथ ले लेता है, ठीक है, और वो चुनाव में जीत भी जाते हैं और वो शपथ भी ले लेते हैं। और ये बात है 1957 की एक घटना के बाद ये शुरू हुआ, जहां पे एक मानसिक रूप से अस्वस्थ व्यक्ति ने शपथ ले ली और उसके बाद यहाँ पर जब चीज़ें पता चली तो ये चीज़ें निकल के आई। तो तब से यहाँ पर अनिवार्य हो गया कि जो भी सांसद हैं सबसे पहले अपना वोटर आईडी क्या करेंगे, लोकसभा स्टाफ को दे देंगे, वो वेरीफाई करेंगे, ठीक है, उसके बाद आपको क्या है शपथ दिलाई जाएगी। तो ये चेंजमेंट यहाँ से आया था कि आपको अपना वो जो वोटर आईडी है वो जमा करना है, ठीक। इसके बाद सांसद अंग्रेजी या फिर संविधान में जो आपकी 22 भाषाएं दी गई हैं, किसमें, आठवीं अनुसूची में, इनमें से किसी भी भाषा में आप क्या कर सकते हो, शपथ ले सकते हो। जैसे कि ओवैसी ने उर्दू में लिया, ठीक है, सुषमा स्वराज की जो बेटी थी उन्होंने संस्कृत में लिया। तो हमारे संविधान की आठवीं अनुसूची की 22 भाषाओं में आप किसी में भी ले लो, अप टू यू आप ले सकते हो। संसदों को अपने निर्वाचन प्रमाण पत्र पर दिए गए नाम का प्रयोग करना होगा। जो आपने निर्वाचन प्रमाण पत्र पर अपना नाम लिखा है, चाहे आपका नाम टिल्लू क्यों ना हो, आपको वही लिखना होगा उसमें और उसी के नाम से आपको शपथ लेनी पड़ेगी, ठीक है। चलिए आगे बात कर लेते हैं। आपको शपथ के पाठ का पालन करना होगा, जिस अकॉर्डिंग वो दिया गया है उस अकॉर्डिंग पढ़ना होगा। प्रत्यय और वाक्यांश जोड़ने जैसे जो जो विचलन है उनको दर्ज नहीं किया जाता। आप चाहे कोई भी प्रत्यय जोड़ो, चाहे कोई भी वाक्यांश जोड़ो, आप पर है, लेकिन सही पढ़ना होगा, ठीक है। अगर आप गलत पढ़ देते हो तो दोबारा से शपथ दिलाई जाएगी, पता चल जाएगा कितने पढ़े लिखे सांसद हो आप, ठीक है। तो अगर कोई गलत पढ़ता है तो उसको दोबारा से शपथ दिलाई जाएगी। शपथ लेना और प्रतिज्ञान करना व्यक्तिगत पसंद है, वो कर सकते हैं। सत्रहवीं लोकसभा में 87% सांसद ऐसे थे जिन्होंने ईश्वर को साक्षी माना और 13% ऐसे थे जिन्होंने संविधान के प्रति निष्ठा दिखाई और संविधान को मान करके उन्होंने शपथ ली, ठीक है। कुछ सांसद ईश्वर की शपथ लेते हैं और विभिन्न शब्दों में ईश्वर की पुष्टि भी करते हैं। चलिए आगे बात कर लेते हैं, क्या जो जेल में बैठे हुए हैं वो ले सकते हैं शपथ? देखिए, जो जेल में बैठ करके सांसद बने हैं वो यदि छह माह तक सदन में नहीं आते हैं बिना शपथ लिए तो उस सीट को रिक्त मान लिया जाता है। लेकिन यहाँ पर यह प्रावधान है कि अदालतों ने इस आधार का उपयोग जेल में बंद सांसदों को संसद में शपथ लेने की अनुमति देने के लिए किया है, तो वो ले सकते हैं। संविधान में यह प्रावधान है कि यदि कोई सांसद साठ दिनों तक संसद में उपस्थित नहीं होता है तो उसकी सीट रिक्त घोषित कर दी जाएगी और इसी वजह से उनको अनुमति दे दी जाती है कि आप क्या है ले लो शपथ बैठ करके, क्या पता तुम्हारी सीट रिक्त हो जाए, इस वजह से तो वहां पर आप ले सकते हो, ठीक। तो आई होप आपको सारी चीजें क्लियर हो गई होंगी, एकदम क्लिस्टर क्लियर। जो आपके मत है मुझे ज़रूर कमेंट में बताओ, जो आप कहना चाहते हो वो भी आप कह सकते हो, जो आपके कुछ थॉट्स आते हैं कि मैम मुझे ये वाला क्वेश्चन बताइए या इसके बारे में बताइए, तो मैं वो नेक्स्ट लेक्चर में डिस्कस करूंगी अगर आप कोई भी क्वेरी मेरे से करते हो, ठीक है। तो सात बजे वाले लेक्चर में वो डिस्कस करूंगी। एक बजे वाला लेक्चर जो होता है वहाँ पर मैं आपको मेंस का क्वेश्चन देती हूँ। मेंस के आंसर राइटिंग आपकी जो हो रही है, अपने आंसर्स लिख करके भेजा करो मुझे नाम के साथ, तो मैं उसका अच्छा फीडबैक दे पाऊंगी आपको, ठीक है। चलिए अब आ जाते हैं क्वेश्चन पे। निम्नलिखित में से संविधान के किस अनुच्छेद में शपथ और प्रतिज्ञा का विवरण निर्धारित किया गया है? अनुच्छेद 18, अनुच्छेद 19, अनुच्छेद 99 और अनुच्छेद 21। तो मुझे कमेंट में इसका आंसर जरूर दीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए धन्यवाद। लाइक शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। Thank you so much.